Hello everyone, this is Himani Malik and I welcome you all on teachers adda 247। आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम ऐसे दो पॉइंट्स या दो छोटे छोटे टॉपिक्स को कवर करने वाले हैं जो आपको टेक्स्ट से लेकर हर टीचिंग एग्जाम में हेल्प करेंगे, चाहे आप डीएड या बीएड क्यों ना कर रहे हो। बिल्कुल बेसिक से लेकर जब तक आपको जॉब नहीं मिल जाती, ये ऐसे टॉपिक हैं जो हर किसी एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो जानते हैं इन दोनों टॉपिक्स के बारे में। एक है हमारा डायग्नोस्टिक लर्निंग यानी कि नैदानिक शिक्षण, एक है हमारा Remedial Teaching यानी कि उपचारात्मक शिक्षण। क्या है ये दोनों टर्म्स और आप इनको जिंदगी में कभी नहीं भूलने वाले हैं आज की वीडियो के बाद। तो वीडियो के एंड तक बने रहना है और रोज रात आठ बजे क्लास में भी जुड़ना है, CDP by Himani Malik. अगर मैं आपसे बात करूं तो जब हम बात करते हैं डायग्नोस्टिक लर्निंग की, Remedial Teaching की, तो सबसे पहले देखो जब बच्चा पढ़ने जाता है ना तो क्या होता है, जब हम कोई काम करने जाते हैं, कोई कार्य करने जाते हैं, तो हमारे मार्ग में बाधा आती है, यानी कि हमारे रास्ते में प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। फिर हम उन प्रॉब्लम्स को देखकर समझकर कि अच्छा ये समस्या आ रही है, उन प्रॉब्लम को देख करके क्या करते हैं, हम चीजों को समझने की कोशिश करते हैं। और जब हमें वो चीजें समझ में आ जाती हैं तब हम क्या करते हैं, उसको अपने रास्ते से हटा देते हैं, उसका समाधान करके। वैसा ही, ठीक वैसा ही जब स्टूडेंट पढ़ना शुरू करता है, उसका अधिगम शुरू होता है, उसके रास्ते में, क्योंकि छोटू सा बच्चा, इतना सारा बड़ा सा जीवन और लाइफ और वातावरण और उसका बस्ता, तो बहुत सारी समस्याएं उसके सामने आती है और वो सर पकड़ के बैठ जाता है कि मुझसे नहीं हो रहा है। कहीं भी बच्चा अटक जाता है, गलतियां ज्यादा करता है, फंस जाता है, आ, कई बार ऐसी बाधा आती है कि उसे सॉल्व नहीं हो पाती है क्योंकि छोटू सा बच्चा है। ठीक वैसा ही जैसा कि जब हम जाते हैं डॉक्टर के पास, आप इन दोनों टर्म्स को ऐसा समझिए अपनी जिंदगी के अकॉर्डिंग। बहुत ही एक ऐसा बेसिक सा एग्जांपल देती हूँ जिससे हर हिंदुस्तानी रिलेट करेगा। जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो आपको पता है ना कि हमारी अंग्रेजी की टांग बाहाँ सब टूटी फूटी हैं, और मान लो बाहर तो आदमी जाएगा, बताएगा कि हाय डॉक्टर मुझे प्रॉब्लम हो रही है, you know यहाँ पे पेन हो रहा है मुझे, और पता नहीं ऐसा लग रहा है जो भी मैं खा रहा हूँ कि मुझे वो पेन क्रिएट कर रहा है, तो मुझे प्रॉब्लम हो रही है। ठीक है, डॉक्टर दवाई दे के भेज देगा। हमारे इंडिया में तो बहुत अलग होता है, है ना। जैसे हमारे सीरियल चलता है ना, नाटक, दस बार मुंडी घूमती है ऐसे खड़ा खड़ा खड़ा, बस वैसे होता है। डॉक्टर के पास जाएंगे, हाँ डॉक्टर साहब हाँ क्या हो गया। पहले तो डॉक्टर देख के हालत डर जाता है कि आप बैठो बैठो प्लीज बैठो, ठीक है बैठ गए। फिर बताएंगे उसको, ऐसे ऐसे कुछ हो रहा, ऐसे सुई सी है कुछ पतली सी, ऐसे गोल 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 घूम रही है, कभी यहाँ से निकल रही है, कभी यहाँ से निकल रही है, कभी यहाँ से निकल रही है, है ना। हाँ डॉक्टर आज तो दिखे मुझे लगे जिंदगी का आखिरी दिन है, बचा सको तो बचा ही लो। डॉक्टर अपनी एमबीबीएस की डिग्री भी भूलने को हो जाता है कि क्या करूं मैं। लेकिन इसीलिए फिर डॉक्टर हमारे कुछ टेस्ट लिखता है। क्या लिखता है हमारे कुछ डॉक्टर हमारे फिर टेस्ट लिखता है कि भाई कुछ टेस्ट लिख दो। तो डॉक्टर लिखता है टेस्ट, और टेस्ट क्यों लिखता है? ताकि उसे बीमारी का पता लग जाए। फिर वो हमारे ढेर सारे टेस्ट कराता है और टेस्ट कराने के बाद हमें कुछ कुछ ऐसी ऐसी मेडिसिन ला के देता है कि ये लो जी, आपको ये बीमारी डायग्नोस हुई, टेस्ट में पता लगी, ये मेडिसिन खा लेना एक सुबह एक रात में। ठीक है जी। तो ऐसे ही जब बच्चा कहीं अटक जाता है, बाधा उत्पन्न होती है, प्रॉब्लम आती है, समस्या आती है, तो हम क्या करते हैं, पहले उसका समस्या ढूंढते हैं, डायग्नोस करते हैं। और जब हम ढूंढ लेंगे कि समस्या कहाँ है और कैसे है, तभी तो हम उसकी रेमेडी देंगे। तो फिर हम क्या करते हैं, उसका उपचार करते हैं। अगर हम इसकी प्योर डेफिनेशन देखें कि क्या हो सकती है, तो Diagnostic Teaching क्या कहता है कि नैदानिक शिक्षण एक ऐसी प्रक्रिया को संदर्भित करता है जो छात्रों को उनके काम में गलत धारणाओं का पता लगाने, समझने और सही करने में सक्षम बनाती है। और Remedial Teaching क्या करती है, छात्रों की समस्या, सामान्य विशिष्ट कमजोरियों से छुटकारा पाने में मदद करने का उपचारात्मक उपाय प्रदान करती है कि भाई ये लो, जैसे डॉक्टर ने हमें गोली दी वैसे ही शिक्षक क्या करता है, दूसरा तरीका दे देता है, दूसरे तरीके से समझा देता है। जैसे कि मैं आपको समझाती हूँ बहुत सारे चिंटू के थ्रू, सिंचान के थ्रू, डॉल्स के थ्रू, बॉल्स के थ्रू, है ना, स्केल्स के थ्रू, ऐसी बहुत सारी चीजें आपको मेरी क्लासेस में दिख जाएंगी। तो ऐसे ही मस्त तरीके से पढ़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और मुझसे जुड़ना बिल्कुल मत भूलना। CDP by Himani Malik, रोज रात आठ बजे only on teachers Adda YouTube channel पर। Thank you so much. हंसते रहे, मुस्कुराते रहे, मस्त रहें और ऐसे ही नए नए वीडियोस के लिए मेरा थोड़ा सा मोटिवेशन बढ़ा सकते हैं। कमेंट करिएगा जरूर कि आपको वीडियो कैसे लगी, ताकि मैं ऐसे छोटे छोटे टॉपिक्स की वीडियो आपके लिए लाती रहूँ।